अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू मीना का किचन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ आलू मटर पुलाव की रेसिपी शेयर करूँगी। उम्मीद करती हूँ आपको बहुत ही पसंद आएगी। ये बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया जाता है। आज मैं आपको अपने स्टाइल से बताना सिखाऊँगी कि मैं किस तरह बनाती हूँ। तो चलिए रेसिपी की तरफ़ चलते हैं।
चार से पाँच अदद टमाटर लिए हैं, उनको उस तरह से गोल गोल कट कर लिया है। दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। तीन इसमें मैंने आलू यूज़ किए हैं। वन टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्चें, तीन चार टुकड़े दालचीनी के और दो तीन इंच बड़ी इलायची। और ये लिया है मैंने वन टेबल स्पून ज़ीरा, काली मिर्चें और लौंग। थ्री टेबल स्पून नमक, चार से पाँच अदद हरी मिर्चें, टू टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, टू टेबल स्पून हरी मिर्च का पेस्ट, थोड़े से पुदीने के पत्ते, आधा किलो हमने मटर लिए हैं, डेढ़ कप हमने इसमें ऑयल यूज़ करेंगे, दो कटोरी हमने चावल लिए हैं तकरीबन तीन पाव के करीब, और इसे हम धो के अब भिगो देते हैं। चलिए पकाना शुरू करते हैं और फ्लेम को कर लेते हैं ऑन। सबसे पहले हम इसमें ऑयल डालेंगे। हमारा ऑयल गर्म हो चुका है, अब हम इसमें प्याज ऐड कर लेंगे और प्याज को लाइट ब्राउन होने तक पकाएँगे। चलिए हमारा प्याज अब गोल्डन ब्राउन हो चुका है, अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर देंगे। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर देते हैं, भून लेते हैं। हमारा लहसुन अदरक भी थोड़ा थोड़ा भून चुका है, अब हम इसमें हरी मिर्च का पेस्ट शामिल कर देंगे। ऐड कर देते हैं और इसको अब हम चार से पाँच मिनट तक इसको टमाटरों को पकाएँगे। ढक के इसे रख के हम चार से पाँच मिनट तक पकाएँगे। चलिए, अब हमारे टमाटर नरम हो चुके हैं। अब हम इसमें आलू और मटर ऐड करते हैं। सबसे पहले हम डालेंगे आलू और मटर ऐड कर देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसे हम नमक ऐड कर देते हैं और साथ ही ये हरी मिर्चें और इसे चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे। अब हमारे मटर भुन चुके हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करते हैं। हमने दो कटोरी चावल लिए थे तो अब हम इसमें चार कटोरी पानी ऐड करेंगे। चलिए जी, पानी हमने डाल दिया है। अब हम इसे ढककर मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे।
देखिए पानी में उबाल आना शुरू हो चुका है। अब हम इसमें चावल डालते हैं। इसे हिला लेते हैं।
अब ढक के इसे हाई फ्लेम पर चावल का पानी खुश्क होने तक पकाएँगे। पानी हमारा ऑलमोस्ट इसमें खुश्क हो चुका है। अब हम इसमें दम के लिए रखते हैं और इसमें पुदीना छिड़क देते हैं और इसे दम पे लगा देते हैं। जी देखिए, हमारे चावलों को दम आ चुका है। हमने तकरीबन सात से आठ मिनट इसको दम पे रखा था। अब हम इसे डिश आउट करते हैं। चलिए, हमने देखें चावल हमने डिश आउट कर दिए हैं और चावल कितने खिले खिले बने हैं। इसके साथ ही अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा और मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।